गूड मॉनिंग जैपूर, पहले प्लान है कि ब्रेकपास्ट करेंगे, उसके बाद पॉर्ट होगारा निकलेंगे, और फाइनली पहुच गे हम नारगड पॉर्ट और आपको दिखाता हूँ अगे, अब भी निकलना हमको पैदल रास्ता के लिए चलो हमने चार-पांच जागा पहले ही सोच के रखी है दिमाग में सबसे पहले तो वही कवर करना है उसके बाद देखते हैं कि आगे कहां जाते हैं तो निकल गए हैं अभी ऑटो डून रहे हैं और ऑटो नी मिल रहा पहले प्लान है कि ब्रेकपास्ट करेंगे उसके बाद पॉर् कि बाद पुज्वच आशके बाद काम दो जा यही बाद ऑन हो ने गाड़ी तो खोटन वेखड़ी करती है और हमने प्लान करा है कि हम यहां पे ये रिक्षा अगरा में कुमें हैं बाद गाड़ी वे खूम तो फाल्तू में ऐसका क्राय वगरेना पड़ेगा और जहां पी पार्किंग लाएंगे तो पार्किंगा क्राया देना पड़ेगा इसनी आपने घुटा है इरिक्षा बगराव करते हैं और हम फास जा रहे हैं नारगरण पॉट जा रहे हैं नारगरण पॉट अभी है देख सकते हो मार्वल्स की कितनी प्यारी-प्यारी मुड्टे बनी और फाइलेली पहुंच गे हम नारगड़ पोर्ट और आपको दिखाता हूँ अगे अब भी निकलना हमको पैदल ही रहा पैदल का रस्ता और अभी आपको पैदल चलना है बाकी मिलते हैं आपको उपर बता रहे हैं डेट दो फिलोमेटर भी पैदल चलना है तो हम धंग से न आपको नजारे दिखाता हूँ किया ही सही लग रहा है यार और अभी चलते जा रहे हैं अब जैपूर में भी इतनी चड़ाई आई हो बाकी नजारे बहुत प्यारे आ रहे हैं और यह थोड़ा गर्मी ज्यादा इसलिए नहीं लग रही है और यहां पर हाव भी चल रही है तो इसलिए ज्यादा गर्मी बीन लग रही है यो मैं क्या ही प्यारा लग रहा है और अब तो हमको और जाना है उपर वहां से और वहां से तो और भी बहुत प्यारा विवाने वाला है और अब तुम नहीं बोला तो वह आ गया पोर्ड में का अंकल बोलत रहा था कि दो डेड़ से दो किलो मेटर पैदा चलना पड़ेगा फाइनली दो किलो मेटर चलके नारगड फोर्ड पहुंच गया है हालत काफी बूई हो गई है चले बेशक बहुत है पर मज़ा तो आ रहे हैं यहां जाने हमको शीष महल चलो चलते हैं यह पता नहीं साइड क्या होगा करेंगे पता थोड़ा लोकल से और यह उपर है तर्शीष मैल इसकी टिकर थी 500 रुपीस वन परसन तो इसलिए हमने प्लाइन ही कैंसर कर दें फिर हम गया है माकी दिखाते हैं आपको आगे यहां पर हो और क्या कुछ है गूमने के लिए है हुआ है क्या है यह यह जो रखे हैं मतला इस अब उन दिख लेवे बना बने वे अच्छा तो कुछ ऐसा है यह और बहुत सारे हैं इस साइड भी हैं उस साइड भी हैं आपको सबसे लिए जाते हैं और यहां का व्यू दिखाते हैं जम दो किलो मेटर पैदा चले हैं अब आपको दिखाता हूं यह पूरा जैपूर चलो चलते हैं अब नारगड फोटो करते हैं बाए बाए और बहुत ही प्यारा यार मतलब मज़ा आ गया है को दिखाते हैं अब जल महल और यह रहा जल महल और आप देख सकते हो और आप यह वाल दिख रही है यहां से मको पता चला है 36 किलो मेटर की वॉल है इस वॉल में तीन फॉर्ट कवर होते हैं तो थोड़ा प्लैन कैंसल हुआ अमीर फॉर्ट की जगा अभी हम आ गये हैं जैगर फॉर्ट और यहां कभी आपको थोड़ा सा अंदर जाकर बताऊंगा और अभी आप जैगर फॉर्ट की खासी देख बताता हूं जो मेरे को भी पता चला हुआ उपर देख रहूंगा यहां पर वर्ल्ड की सबसे बड़ी तोप है और वही देखने जा रहे हैं और आप लोगों को भी दिखाते हैं फाइनली पहुंच गए और देख सकते हो आप लोग यार वर्ल्ड की सबसे बड़ी तोप क्लोज से दिखाता हूं भाई साब क्या है यह और यहां से भी दिख रहा है जनमहल बहुत ही प्यारा और चुछ मैं अपको दिखाया था पहले की जोप यह उफ्फाइर हुई थी तो जहां पे में पहले दिखाया थे। डितु और आपको क्लिप कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो क्या है कुछ समझ नहीं आ रहा है वस चली जा रहे अंदेरा है लाइट जली यह पर चलो कुछ तो मिला देखने के लिए यह है अमीर फॉर्ट जहां तक वो पता चला है और हमने नेक्स अभी वहीं पर जाना है नीचे लगे मैं और फोटो शूट करने में बोलते हैं कि यह राजा की पर्सनल प्रोपर्टी यह जो अभी भी समालते हैं आओ जहां जो जी यहां पता चलिए और जो भी बढ़ रहते हैं और साथ डॉर की कोई बूर बुलाईया थी जिसमें अभी हम अंदर गए थे तो निकल गए हम जैगड़ फोट से